देखो अभी हम क्या बताए थे तुरंत कि मान लीजिए आपका एक कंपनी है और कोई भी कंपनी आप जानते हैं आए दिन टेक ओवर करता रहता है छोटे छोटे कंपनी को। अगर आपके कंपनी लिस्टेड है और जिसको आप एक्वायर कर रहे हैं वो अगर लिस्टेड नहीं है तो क्या आप उसको एक्वायर नहीं करेंगे? एक्वायर तो करेंगे ही। तो उसी को तो बताया जाता है कि एक्वायर जब करते हैं तो हम लोग पहले से बातचीत कर लेते हैं, और जिस दिन एक्वायर करते हैं वो एक डेट अलग होता है और बातचीत का डेट अलग होता है। वो हो गया प्री, और जिस दिन एक्वायर किए उसके बाद का हो गया पोस्ट। तो देखो कैसे मेथड्स क्या है। पहला ग्रॉस Profit दिया रहेगा। ग्रॉस Profit को किस रेशियो में बांटना है? सेल्स के रेशियो में। अब यहां दो वर्ड आ रहा है, एक तो सेल्स रेशियो आ रहा है और एक देख रहे हैं on the basis of time, यानी एक टाइम रेशियो हो गया और एक सेल्स रेशियो हो गया। हमेशा याद रखेंगे टाइम को टाइम से हम लोग निकालेंगे रेशियो, जनवरी फरवरी मार्च कब टेक ओवर हुआ उससे, और सेल्स का रेशियो जब निकालेंगे तो हम लोग सेल्स से निकालेंगे कि जिस दिन आपने टेक ओवर किया उसके पहले कितना सेल्स था और उसके बाद का कितना सेल्स था। अभी एग्जांपल देंगे, अभी आपके सामने दो रेशियो आ गए हैं। एक्सपेंस दो तरह का होता है, पीएल अकाउंट दिया रहेगा, उसमें दो तरह के एक्सपेंस आपको नजर आएंगे। एक फिक्स्ड, जिसको हम लोग किसके ऊपर बांटेंगे? टाइम के ऊपर, यानी जो भी फिक्स्ड एक्सपेंस होगा उसको टाइम के ऊपर बांटेंगे। आप बोलेंगे सर फिक्स्ड एक्सपेंस में क्या क्या आएगा? रेंट, बिजनेस चले ना चले, रेट्स, टैक्सेस, इंश्योरेंस, डिप्रिसिएशन, जो सैलरीज देते हैं, जो फिक्स्ड एम्प्लॉई होते हैं, जनरल एक्सपेंस, ये सारे फिक्स्ड पोर्शन में आएंगे। और इसको किसके बेसिस पे बांटा जाएगा? टाइम के बेसिस पे। इसको सेल्स के बेसिस पे। ग्रॉस Profit, Profit कैसे होता है? सेल्स के ऊपर ही होता है ना। एक्सपेंस रिलेटेड टू सेल्स, जो एक्सपेंस सेल्स से रिलेटेड है उसको सेल्स के रेशियो से हम लोग बांटेंगे। तो सेल्स से रिलेटेड क्या है? ट्रेवलर कमीशन, डिस्काउंट, जब कोई सामान लेता है तभी डिस्काउंट अलाउड करते हैं। एडवर्टीजमेंट, सेल्स बढ़ाने के लिए किया जाता है। सामान बैड डेब्ट्स, जब आप किसी को सेल करते हैं तब पैसा डूब जाता है, बैड डेब्ट्स।
salesman salaries, carriage outward मतलब कैरेज ऑन सेल्स और आफ्टर सेल्स सर्विसेज। ये सारे जो हैं सेल्स से रिलेटेड एक्सपेंस हैं जिसको सेल्स के रेशियो से बांटेंगे। अब देखो वहां पर क्योंकि कंपनी को आपने टेक ओवर कर लिया, कुछ एक्सपेंस ऐसे भी होंगे जो कंपनी के बाद होते हैं, कंपनी के पहले नहीं। जैसे मान लीजिए जो इंडिविजुअल है या फिर मान लीजिए पार्टनरशिप कंसर्न है, उसमें कुछ एक्सपेंस ऐसे होते हैं, कुछ एक्सपेंस ऐसे होते हैं जो कि कंपनी बनने के बाद कुछ अलग एक्सपेंस हो जाएगा। जैसे देखिए एक्सपेंस, लाइन को बढ़िया से देखेंगे, कुछ एक्सपेंस ऐसे होते हैं जो रिलेटेड होते हैं किससे, पोस्ट। आपने कंपनी है, आपने टेक ओवर कर लिया एक कंपनी को, तो टेक ओवर कर लेंगे तो जो आप टेक ओवर करने के पहले खर्च किए उसी को क्या बोला जा रहा है, प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस। कंपनी बनेगा तभी तो डायरेक्टर होगा, डिबेंचर तभी हम लोग इशू करेंगे। एक कंपनी डिबेंचर इशू कर सकता है फॉर्मेलिटीज पूरा करने के बाद, तो डिबेंचर के ऊपर इंटरेस्ट। तो देखेंगे कंपनी बनने के बाद ये सारे खर्च हो रहे हैं। टैक्स का प्रोविजन, आप फाइनल अकाउंट बनाए थे इंडिविजुअल का, पार्टनरशिप का, वहां कोई आप प्रोविजन करते थे क्या? नहीं करते थे ना। कब करते थे? जब कंपनी का फाइनल अकाउंट बनाए थे तो वहां पर टैक्स के ऊपर कैलकुलेशन इतना भयंकर होता था कि पूछिए मत। तो प्रोविजन फॉर टैक्स, डिविडेंड कब देते हैं? जब कंपनी बनता है। डोनेशन पॉलिटिकल पार्टीज, इंडिया के अंदर तो ये बहुत ही मस्ती वाला बात है। पॉलिटिकल पार्टी बना लीजिए, आपको डोनेशन आने लगेगा, जिंदगी भर नहीं जितना नहीं कमा पाएंगे महीना दो महीना में कमा लेंगे, दो चार इधर उधर थोड़ा धूम धड़क्का कर दीजिए फिर तो पैसा का बरसात हो जाएगा। तो ये कमाने का बहुत तगड़ा जरिया है, कोई भी पार्टी पॉलिटिक्स में बना सकता है, एक पार्टी बना लीजिए, कुछ नहीं कर पाइएगा पढ़ लिख कर यही काम कर लीजिएगा, पैसा का कमी नहीं रहेगा। तो देखेंगे डोनेशन टू पॉलिटिकल पार्टीज, जो कंपनी बनता है तभी देता है। ये सारे के सारे जो एक्सपेंस हैं, ये एक्सपेंस कब होते हैं? पोस्ट, प्री नहीं। ये कब होते हैं? पोस्ट, जब कंपनी बन जाता है। लेकिन पार्टनर्स का सैलरी, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, ये प्री है, क्योंकि पार्टनरशिप कंसर्न था तभी तो आपने उसको टेक ओवर कर लिया। ये हो गया। क्या आपको ऐसा लगता है कि ये जो सेल्स और टाइम के ऊपर किसको किसको बांटा जाता है उसको अलग से हम बढ़िया से आपको लिखा दें रेडी रेफरेंस के लिए? अगर आप ऐसा सोचते हैं तो पहले आपको समझाना पड़ेगा हमको। यहां तो एग्जाम्पल दिए ही है, इससे हो ही जाएगा, उसी चीज को अलग से लिखा है। अभी यहां समझना है, ये जो दो रेशियो आ गया ना, सेल्स रेशियो और टाइम रेशियो।